जय जैन बंधुओं, मैं Ravi Jain Guruji. आज शनिवार और सर्वार्थ सिद्धि योग। देखिए, हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करना होता है तो हम सर्वार्थ सिद्धि योग में आरंभ कर सकते हैं, उसके सफल होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले जल्दबाजी ना करें, परिवार में खुशियां बढ़ेंगी। क्या करें? ओम ह्रीं श्री मल्लीनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें। वृषभ राशि वाले नई वस्तु खरीदने का दिन दिन अच्छा है। क्या करें? आज लीची का सेवन ना करें, लीची का परहेज रखें। मिथुन राशि वाले मन प्रसन्न रखें, वाहन आदि का सुख मिलेगा। क्या करें? भोजन में खीर अवश्य लें। कर्क राशि वाले सेहत का ख्याल रखें, कुछ नया काम बनेगा। क्या करें? मंदिर जी में यथाशक्ति यथासंभव दान दें। सिंह राशि वाले यात्रा पर जाने से बचें, मेहनत से भाग्य साथ देगा। क्या करें? रोली का टीका माथे पर लगाएं। कन्या राशि वाले मित्र मिलन का योग, छोटी यात्रा लाभदायक रहेगी। क्या करें? श्री पुष्पदंत जी का चालीसा पढ़ें। तुला राशि वाले रुका धन मिलने का योग, सोचा हुआ कार्य पूरा होगा। क्या करें? 24 तीर्थंकरों को याद करें। वृश्चिक राशि वाले मौके का फायदा उठाएं, अधिकारी से लाभ का बहुत अच्छा योग। क्या करें? श्री नमोकार महामंत्र की एक माला फेरें। धनु राशि वाले ज़्यादा भावुक ना हो, तरक्की का अवसर मिलेगा। क्या करें? गरीब व्यक्ति को यथासंभव भोजन कराएं। मकर राशि वाले आज निर्णय ना लें, किसी भी नए कार्य से आज बचें। क्या करें? शीतल जल की प्याऊ में यथासंभव दान दें, सहयोग करें। कुंभ राशि वाले दिन साधारण है, गृहस्थी की समस्या सुलझेंगी। क्या करें? गौशाला में खल दान करें। मीन राशि वाले विवेकपूर्ण निर्णय लें, क्रोध को हावी ना होने दें।
क्या करें? मूक प्राणियों की सेवा करें, उनके लिए यथासंभव दान दें। राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, आपके परिवार में किसी को आंधी, तूफान, शत्रु आदि का भय परेशान करता है तो आपको चाहिए कि श्री भक्तांबर स्तोत्र का चौदह नंबर का काव्य ध्यान रखें। अगर पीड़ित व्यक्ति चौदह नंबर के काव्य की माला फेरता है या इकतालीस बार रोजाना पढ़ते हैं तो निश्चित रूप से यह समस्या काफ़ी हद तक समाप्त हो जाएगी। तो ध्यान रखें, आंधी, तूफान, शत्रु आदि का भय दूर करने के लिए चौदह नंबर का काव्य बहुत उपयुक्त होता है। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है इंदु जैन जी ने रोहिणी दिल्ली से। लिखती है, गुरुजी जय जिनेंद्र, बेटी का मन अचानक पढ़ाई से हट गया है। पहले पढ़ाई में उसका बहुत मन होता था और अच्छे से पढ़ाई करती थी, लेकिन अचानक से उसका मन बिल्कुल उचट गया है, हम क्या करें? देखिए इंदु जी, आपने जो बिटिया की कुंडली भेजी है, मैं आपको बता दूं कि अभी उसकी कुंडली में केतु ग्रह की दशा शुरू हो गई है और केतु ग्रह ऐसा ग्रह होता है, अगर ये बड़ों की कुंडली में आ जाए तो उनका स्थान परिवर्तन करा देता है और बच्चों की कुंडली में आ जाए तो उनका पढ़ाई से मन हटा देता है। आपको चाहिए एक तो पारसनाथ स्तोत्र रोजाना बिटिया को सुनाए और श्री भक्तांबर स्तोत्र का छठे नंबर का काव्य रोजाना छः बार सुबह और छः बार शाम को बिटिया को पढ़ने के लिए कहें। अगर बिटिया ना पढ़े तो उसे पास बैठाकर आप स्वयं हल्की आवाज़ में पढ़ें। अगर आप ये दो उपाय करेंगे तो इनसे भी काफ़ी फ़र्क नज़र आएगा और बिटिया का मन पढ़ाई में लगने लगेगा। और इसी के साथ आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।